नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारतीय नौसेना के युद्धपोतों के लिए एक ऐसी मिसाइल का टेस्ट हुआ है जो आसमान से आते खतरे को पल में तबाह कर सकती है। और drdo ने बताया कि उड़ीसा के चांदीपुर तट पर भारतीय नौसेना के एक जहाज से कल इस vlsrsam का सफलतापूर्वक फ्लाइंग टेस्ट किया गया है। और सतह से हवा में दागी जाने वाली इस मिसाइल को वर्टिकल लॉन्च मिसाइल या vertical launch short range surface to air missile कहा जाता है। drdo ने ही इस vlsrsam missile को विकसित और डिजाइन किया है। समंदर में आसमान से आते दुश्मन के किसी भी हमले को यह मिसाइल करीब से गिरा सकती है और यह मिसाइल सी स्कीमिंग टेक्नोलॉजी से लैस है जो टारगेट को बड़ी आसानी से ध्वस्त कर सकती है। दरअसल दोस्तों, इस टेक्निक यानी कि सी स्कीमिंग टेक्निक का इस्तेमाल कई एंटीशिप मिसाइलों लड़ाकू विमानों में होता है, जिससे वे युद्धपोत पर लगे रडार और इंफ्रारेड की पकड़ से बच जाते हैं। इसके लिए ये समुद्र की सतह के करीब से उड़ते हैं और उन्हें ढूंढ कर नष्ट कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और इस vlsrsam missile को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये 40 से 50 किलोमीटर की दूरी पर और लगभग 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर तेज रफ्तार वाले टारगेट को निशाना बना सकती है। और drdo के अधिकारियों ने कुछ महीने पहले ही बताया था कि इसका डिजाइन भारतीय वायुसेना की अस्त्र मिसाइल पर आधारित है। वहीं इस vlsrsam missile की दो प्रमुख विशेषताएं हैं, एक है क्रूसीफॉर्म विंग्स और दूसरा है थ्रस्ट वेक्टरिंग, जिसमें क्रूसीफॉर्म विंग्स चार छोटे पंखे होते हैं जो चार तरह क्रॉस की तरह लगे होते हैं और मिसाइल को एक स्थिर एरोडायनेमिक्स पोस्चर देते हैं। वहीं थ्रस्ट वेक्टरिंग एक तरह की क्षमता होती है जो थ्रस्ट का डायरेक्शन और मिसाइल का एल्टीट्यूड बदल सकते हैं। और हाल ही में दिसंबर में भी ओडिशा में टेस्ट किया गया था। कम ऊंचाई पर इलेक्ट्रॉनिक टारगेट छोड़ा गया और इस मिसाइल के सभी एक्शन उम्मीद पर खरे उतरे। और नेवी के एक्सपर्ट बताते हैं कि युद्धपोत पर होते हुए सबसे बड़ी चुनौती अपने शिप को एंटी शिप मिसाइलों और दुश्मन के एयरक्राफ्ट से बचाने की होती है और इसके लिए एंटी शिप मिसाइलों को गिराने के लिए मिसाइलें तैनात रहती हैं और टेक्नोलॉजी का सहारा लिया जाता है। अब इस नए vlsrsam system में झट से पहचान, तुरंत प्रतिक्रिया, तेज रफ्तार, ये सभी गुण हैं। नौसेना के शिप पर तैनाती से पहले अलग-अलग परिस्थितियों के हिसाब से इसका टेस्ट किया जा रहा है। वहीं इस मिसाइल को सरल भाषा में समझे तो vlsrsam को अलर्ट की स्थिति में तुरंत प्रतिक्रिया में दागी जाने वाली सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और इसे नौसेना के लिए मेड इन इंडिया के तहत विकसित किया गया है और यह कई तरह के हवाई खतरों से निपटने में भी सक्षम है। अब आप लोगों का क्या कहना है drdo और भारतीय नौसेना के संयुक्त रूप से vlsrsam missile का परीक्षण करने पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।